हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam date के बारे में, यानी कि उत्तर प्रदेश की टीजीटी पीजीटी परीक्षा को लेकर। साथ ही साथ अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश में इक्यावन हज़ार एक सौ बारह नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन और सुपर टीजीटी एग्जाम में B.ED को लेकर भी डिटेल में बात करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप सभी ने देखा है कि पिछले दो दिनों से लगातार उत्तर प्रदेश के अंदर तीन बड़ी खबरें देखने के लिए मिली। कल सुबह के समाचार पत्रों में आप सभी ने देखा था कि कैबिनेट के माध्यम से नए shiksha sewa chayan aayog को लेकर नियमावली को मंजूरी दे दी जाएगी। देर शाम आते आते नए shiksha sewa chayan aayog की नियमावली को नए shiksha sewa chayan aayog से संबंधित नियमावली पर मोहर लगा दी गई कैबिनेट के माध्यम से। और आज के भी सुबह सुबह के समाचार पत्रों में इसकी जानकारी तो आप सभी ने देखी ली है कि नए shiksha sewa chayan aayog से संबंधित नियमावली पर मोहर लगा दी गई है। अब इससे आगे क्या होगा उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। और मैं आपको जो भी जानकारी दूंगा वो सीधे तौर पर अधिकारियों से मिली जानकारी ही आप सभी को दी जाएगी, क्योंकि आप सभी ने आज की न्यूज़पेपर में भी देखा होगा कि जो पुराने आयोगों के सदस्य हैं उन्हीं को नए shiksha sewa chayan aayog में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, यानी कि नियुक्त किए, नियुक्त कर दिया जाएगा। और इसकी जानकारी आप सभी को यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगी। अब मुद्दे की बात यह है कि नए shiksha sewa chayan aayog के संबंध में जो UP TGT PGT की परीक्षा है वो कब तक देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं कि अब टीजीटी पीजीटी की तैयारी करें या फिर ना करें, या फिर धीमे धीमे लगे रहें कि परीक्षा जल्द हो जाएगी या परीक्षा में और भी समय है जिससे किसी और भर्ती में हम तैयारी कर लें। तो उन सभी के लिए खास बात यह है कि आप लोग टीजीटी पीजीटी पर पूरा फोकस बनाते हुए तैयारी करते रहें। अगर आपके पास कोई दूसरी भर्ती वर्तमान में नहीं है तो, अगर कोई दूसरी वैकेंसी है तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे 40% समय टीजीटी पीजीटी पर देकर 60% आप दूसरी भर्ती को दे सकते हैं, क्योंकि UP TGT PGT एक बड़ा सिलेबस है और बहुत अच्छी तैयारी आपकी पर होनी चाहिए। लेकिन अगर बात की जाए आपकी भर्ती के बारे में तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि 10 पदों पर आयोग की जो भर्ती प्रक्रिया है वो शुरू हो सकती है, क्योंकि अब कैबिनेट के माध्यम से नियमावली को मंजूर कर दिया गया है। तो यहाँ पर टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर जो अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं उनके लिए खास बात यह है कि जो नए shiksha sewa chayan aayog के अंदर एक अध्यक्ष और 10 सदस्यों की नियुक्ति होने वाली है, उसकी भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू हो सकती है। एक बार जैसे ही नए shiksha sewa chayan aayog के अंदर एक अध्यक्ष और 10 सदस्यों की नियुक्ति होगी, उसके बाद में टीजीटी पीजीटी परीक्षा के लिए ज़्यादा समय आपको नहीं मिलेगा।
और मैंने आज ही इसको लेकर कई अधिकारियों से जानकारी मांगी कि अब टीजीटी पीजीटी की परीक्षा कब तक हो सकती है, तो यहाँ पे उनके माध्यम से बताया गया कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली को अब यहाँ से कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। अगर सरकार के माध्यम से दिसंबर के पहले सप्ताह में नए अध्यक्ष और सदस्यों की जो भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी जाती है तो बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं कि दिसंबर के अंदर अंदर यहाँ पे नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर नए सदस्य और अध्यक्ष के जो नियुक्ति का प्रोसेस है वो कंप्लीट कर दिया जाएगा। उसके बाद में इनकी जो ज्वाइनिंग का प्रोसेस होगा वो जनवरी तक या जनवरी के स्टार्टिंग में कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि अब नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर एक या डेढ़ महीने का समय बिल्कुल लगेगा, क्योंकि यहाँ पे सदस्यों की नियुक्ति होनी है, ज्वाइनिंग होगी, उसके बाद में भर्तियों को लेकर काम शुरू होगा। यानी कि मान करके चलिए कि जनवरी में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर पूरे तरीके से तस्वीर साफ हो जाएगी, सदस्यों की नियुक्ति, अध्यक्ष की नियुक्ति और उसके बाद भर्तियों को लेकर जो काम शुरू होगा वो आपको जनवरी में देखने के लिए मिलेगा। अब डिपेंड करता है कि अगर लास्ट जनवरी में आकर नया शिक्षा सेवा आयोग भर्तियों पर काम शुरू करता है तो उसके आधार पे किस भर्तियों पे किस तरीके से काम करना है, किस भर्ती में कितना काम करना है और भी बहुत सारी बातें। यानी कि UP TGT PGT की परीक्षा अब बोर्ड परीक्षाओं के आसपास आपस में टकरा सकती हैं। यानी कि फरवरी और मार्च में आप जानते हैं कि बोर्ड परीक्षाएं भी होती हैं और अगर नया शिक्षा सेवा आयोग जनवरी में बनकर तैयार हो जाता है पूरे तरीके से तो उसके बाद फरवरी और मार्च ही आपके सामने होंगे जिनमें वो इस परीक्षा को करवा सके। तो ऐसे में बोर्ड परीक्षा और टीजीटी पीजीटी आपस में टकरा सकती हैं, ये बाद में डिसाइड होगा। लेकिन अभी के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण ये है कि जनवरी तक आयोग पूरे तरीके से तैयार हो जाएगा अगर इसी तरीके से प्रोसेस आगे बढ़ता रहा तो, और उसके बाद आपकी परीक्षा कभी भी करवा ली जाएगी। आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात कर ली जाए उत्तर प्रदेश में आने वाली नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी इसको लेकर भी इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि अब नया शिक्षा सेवा आयोग बनने लगा है तो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर क्या अपडेट है वो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की सरकार शिक्षक भर्तियों को लेकर ज़्यादा खुलकर नहीं बोलती है, हमेशा इसी तरीके के बयान देते हैं। शायद ये उनकी रणनीति हो सकती है जिससे कि अभ्यर्थी बार बार मांग न करें। लेकिन प्राइमरी में बड़ी संख्या में पद खाली हैं। अगर नया आयोग बनेगा तो ये बात पूरे तरीके से साफ है कि उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर जो सबसे बड़ी समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि अभी सरकार के पास आयोग नहीं है और इसीलिए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर वो चाहते भी नहीं है कि छात्रों के सामने बोला जाए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में अगर आपने एक बार घोषणा कर दी तो उसको लेकर अभ्यर्थी डट जाते हैं और पूरे तरीके से सरकार पर प्रेशर बना देते हैं। लेकिन अगर आयोग बन जाएगा तो उसके बाद में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के आने की जो संभावना है बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाएंगी।
अगर आयोग जनवरी के बाद पूरे तरीके से काम शुरू कर देता है तो यहाँ पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए कम से कम कम से कम दो या तीन महीने की वेटिंग तब भी आपको देखने के लिए मिलेगी। यानी कि मान लीजिए जनवरी में अगर आयोग भर्तियों पर काम शुरू करता है तो दो तीन महीने तो ऐसे ही निकल जाएंगे, क्योंकि सरकार पहले उन भर्तियों पर फोकस करेगी जो लटकी हुई हैं, जो रुकी हुई हैं, उनको पूरा करेगी, जैसे कि टीजीटी, पीजीटी, असिस्टेंट प्रोफेसर। उसके बाद में कुछ टीईटी वगैरह को लेकर भी काम शुरू हो सकता है, तब जाकर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर कोई उम्मीद होगी। यानी कि अभी जनवरी के बाद ही कुछ उम्मीद है टीजीटी पीजीटी के बाद नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। हाँ, एक सवाल सबसे बड़ा देखने के लिए मिलता है कि क्या super टीईटी उत्तर प्रदेश के अंदर आयोजित होता है तो उसमें बीएड को रखा जाएगा, क्योंकि अब तो एनआईओएस से डीएलएड करने वाले अभ्यर्थियों को भी बाहर कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने दो साल के डीएलएड और अठारह महीने के डीएलएड को सेम नहीं माना है। तो यहाँ पे जैसा कि आप सभी देख पाएँ कि वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट से तो बीएड को कोई राहत नहीं मिली है और अगर इसी तरीके से supreme court of India BEd को कोई राहत नहीं देती है तो फिर पूरे तरीके से जो बॉल है वो आ जाएगी केंद्र सरकार या एनसीटीई के हाथ में। अगर वो लोग यहाँ पे कोई डिसीजन लेते हैं या फिर कोई ऐसा फैसला लेते हैं बीएड को लाने के लिए, तभी उत्तर प्रदेश की प्राइमरी में बीएड सम्मिलित होगा। अदरवाइज बीएड करने वाले अभ्यर्थियों के लिए उत्तर प्रदेश की सुपर टीईटी शिक्षक भर्ती एक बड़ा झटका साबित हो सकती है, क्योंकि विज्ञापन अगर आता भी है, चाहे वो जनवरी के बाद कभी भी आए, और उसमें अगर बीएड को सम्मिलित नहीं किया जाता तो बीएड अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि हाल ही में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में बड़ी संख्या में बीएड करने वाले अभ्यर्थियों को चयनित होने का मौका मिला था और नौकरी भी कर रहे हैं। तो फिलहाल उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर उम्मीद तो बनेगी, लेकिन वो तभी जब नया आयोग पूरे तरीके से तैयार हो जाएगा। अगर बात की जाए दस हज़ार सीटेड अभ्यर्थियों के झटके के बारे में, तो इसको लेकर जानकारी आज के ही समाचार पत्रों में दी गई है कि सीटीईटी में फ़ोटो अपलोड न हो पाने से दस हज़ार से ज़्यादा जो अभ्यर्थी हैं आवेदन करने से वंचित रह गए। समझ में कभी-कभी ये नहीं आता कि अभ्यर्थी जब आवेदन शुरू होते हैं तभी ये प्रोसेस क्यों नहीं कंप्लीट कर लेते। लास्ट डेट के इंतज़ार में बैठने की वजह से अब उनको यहाँ पे इंतज़ार करना पड़ेगा आने वाले छः सात महीने, तब जाकर दोबारा सीटेट आएगा, फिर जाकर वो आवेदन करेंगे। Thank you for watching this video.